हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-09 lesson first राष्ट्र और राष्ट्रवाद पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, ये लेसन इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम अपने थोड़े से बुक के बारे में जानते हैं, बुक के अंदर में हमें क्या-क्या पढ़ना है। दोस्तों, जो आपकी MHI-09 की बुक है, इसके अंदर में हमें पढ़ना है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के बारे में, कि भारत के अंदर में राष्ट्रीय आंदोलन किस प्रकार से हुए, कौन-कौन से आंदोलन हुए और आंदोलन के बाद हमारा स्वतंत्रता जो संग्राम का पूरा प्रोसेस रहा वो कैसा रहा, ठीक है। साथ-साथ में हमारा संविधान किस प्रकार से निर्माण किया गया, कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बना, इसके बारे में इस पूरे बुक के अंदर में पढ़ना है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग बुक है, बहुत सारी लर्निंग इसके अंदर में मिलेगी और क्वेश्चंस भी बहुत सारे पुटअप किए जाते हैं Exam के अंदर में, अच्छे क्वेश्चंस इसमें से बनते हैं। तो बुक को सही से पढ़िएगा और हमारे साथ पढ़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा, ठीक है। चलिए हम अपना लेसन स्टार्ट करते हैं, राष्ट्र और राष्ट्रवाद। राष्ट्र होता क्या है? तो जिस जगह पे भी आप रहते हो वो राष्ट्र के तौर पे ट्रीट किया जाता है। मैं भारत में रहता हूँ तो भारत क्या हुआ मेरे लिए? राष्ट्र हुआ, ठीक है। और र-, भारत के प्रति जो मेरी भावनाएं हैं, निष्ठा है, वो क्या कहलाती है? राष्ट्रवाद कहलाती है। सिंपल सा अगर इसका एक डेफिनेशन लें तो कहा जाता है किसी व्यक्ति को अपने राष्ट्र के प्रति जो निष्ठा और विचारधारा, उसका राष्ट्रवाद कहलाता है, ठीक है। इसका एक एग्जाम्पल लेके चलूँ मैं तो भारत के अंदर में ही जब गलवान वैली के अंदर में हमारे सैनिकों के साथ, चीन के सैनिकों के साथ में झड़प हुआ, भारतीय सैनिक और चीन के सैनिक के झड़-, झड़प हुआ, तो उस समय बाइकॉट चीन का बहुत ज़्यादा नारा लगा, ठीक है। भा-, पूरे भारत के अंदर में बाइकॉट चीन का शुरुआत हुई, ठीक है, जिसके अंदर में टिकटॉक जैसे ऐप, पबजी जैसे ऐप बैन, बैन किए गए गवर्नमेंट के थ्रू, और भी लोगों ने उनके सामान को खरीदने से इनकार कर दिया, ठीक है। तो बाइकॉट चीन जैसी शुरुआत हुई, तो वो क्या कहलाता है, एक तरह का राष्ट्रवाद की भावना लोगों के अंदर में जागृत हुई। पुलवामा जब अटैक हुआ पाकिस्तान के थ्रू तो हमारे सैनिक बहुत सारे मरे। उसके बाद लोगों के अंदर में ये भावना रही कि हमें बदला चाहिए, पाकिस्तान से बदला लो, इसका हर बार का यही है, ठीक है। तो जो उस तरह की भावना आती है ना, वो कहलाती है राष्ट्रवाद, ठीक है। पर यहीं पर सेम टाइम पर कई बार हम ये देखने के लिए मिलता है न्यूज़ के अंदर में कि कुछ लोगों के द्वारा टुकड़े टुकड़े गैंग, जो जिसे न्यूज़ वाले बोलते हैं, जिसमें भारत को तोड़ने की बात की जाती है कि भैया हमें पंजाब अलग कर दो, ठीक है, खालिस्तान बना दो, कश्मीर अलग कर दो, कश्मीर पाकिस्तान को दे दो, आज़ाद कर दो उसे। तो इस तरह से जो चीज़ें चलती हैं वो यहाँ पे राष्ट्रद्रोह के तौर पे ट्रीट किया जाता है, ठीक है, समझ में आता है। चलिए हम अपने लेसन पे आते हैं। सबसे पहले आपको राष्ट्र और राष्ट्रवाद तो समझ में आ गया होगा। इसके अंदर में हमें तीन क्वेश्चंस पढ़ने हैं, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स अगर कवर करने हैं आपको तो डायरेक्ट क्वेश्चंस पे आते हैं, वहाँ पे आपका डायरेक्टली कवर हो जाएगा, ठीक है। बुक को पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हम डायरेक्ट क्वेश्चन को ही कवर कर लेते हैं, ठीक है। तो आपके सबसे लास्ट पेज पे आ जाते हैं हम बुक के, जहाँ पे तीन क्वेश्चंस दिए हुए हैं, इन तीनों क्वेश्चनों को हम वन बाई वन देखते हैं, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन की हम बात करें तो पहला क्वेश्चन कहता है राष्ट्र तथा राष्ट्रवाद के उभार को लेकर आधुनिकतावादी सिद्धांतों, अ, सिद्धांतवादी, अ, व्याख्या करें।
देखो, राष्ट्र और राष्ट्रवाद को लेकर आधुनिकतावादी जो सिद्धांतकार थे उन्होंने क्या कहा उसके बारे में यहाँ पे बात करना है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो कई सारे इतिहासकार हुए, ठीक है, कई सारे जो सिद्धांतकार हुए जिन्होंने चीज़ों को ऊपर में बोला है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ राष्ट्र और राष्ट्रवाद को लेकर आधुनिकतावादी सिद्धांत के कार्य के अंदर में एली कड्यूरी का नाम आता है, एली कड्यूरी का नाम आता है, ठीक है। एली कड्यूरी क्या कहती है? एली कैड्यूरी कहना है कि भैया जो इस तरह का जो ये चीज़ें थी, आधुनिकतावादी सिद्धांतकार थे और राष्ट्रवाद की जो भावना को लेकर सिद्धांत आया, ये 1961 में जाकर स्थापित हुआ, ठीक है। और ये जो राष्ट्रवादी राष्ट्रवाद का भावना है, ये कोई भावना नहीं है, ये एक तरह का सिद्धांत है, ठीक है, विचारधारा है, लोगों इसको फॉलो करते हैं, तो ये राष्ट्रवाद का सिद्धांत है, ठीक है। तो इस तरह से कड्यूरी का मानना था। कड्यूरी ने बोला कि यूरोप में ये बौद्धिक इतिहास प्रभावशाली ढंग से उन्होंने अनुभव किया। यूरोप के अंदर में इन्हें देखने के लिए मिला, राष्ट्रवाद की जो भावना है यूरोप के अंदर में भी देखने के लिए मिला। अभी राष्ट्रवाद का अगर सबसे बड़ा करंट एग्जाम्पल लूँ तो रसिया और यूरोक्रोन यूक्रेन का वॉर चल रहा है, ठीक है, रसिया और यूक्रेन का वॉर चल रहा है, आप सब देख रहे होगे, उसे फॉलो कर रहे होगे ऑलमोस्ट। तो उस वॉर के अंदर में जो यूक्रेन के लोग हैं वो बढ़ चढ़ कर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। आप देख रहे होगे यूक्रेन के राष्ट्रपति आर्मी की ड्रेस पहनकर कभी वॉर में चले जाते हैं, कभी वहाँ की जो लेडीज़ हैं वो वॉर में है, वहाँ के मॉडल्स हैं वो कई बार वॉर में दिखती हैं आपको। तो वो जो चीज़ें इस तरह से होती है ना, वो क्या कहलाती है, राष्ट्रवाद का। जब राष्ट्रवाद की भावना एकदम अपने चरम पे होता है तब जाके ये सारी चीज़ें हमें देखने के लिए मिलती है, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे कड्यूरी का क्या मानना था, एली कड्यूरी का, कि राष्ट्रवाद की सिद्धांत 1961 में आया, वो एक प्रकार का सिद्धांत है, कोई भावना नहीं है, विचार नहीं है, एक तरह का वो सिद्धांत है, वो ये माना उन्होंने, ये माना कि यूरोप के अंदर में इस तरह की चीज़ें वो देख चुकी हैं, ठीक है। साथ साथ वो कहती हैं कि राष्ट्रवाद का सिद्धांत 19वीं शताब्दी के प्रारंभ में यूरोप अस्वीकृत मानने से मना कर दिया था, ठीक है, पर फिर भी उन्होंने यूरोप के अंदर में फेस किया, देखा। जो यूरोप था उसने 19वीं शताब्दी के अंदर में राष्ट्रवाद की भावना को मानने से इनकार कर दिया था कि राष्ट्रवाद की कोई भावना होती है, पर यूरोप के अंदर में राष्ट्रवाद की भावना का अंतिम चरण तक देखा गया, ठीक है, ये कडू, एली कड्यूरी का मानना था। उसी तरह से आगे मैं बात करूं तो आगे आते हैं ग्लेनर करके हमारे दूसरे विचारक आते हैं, सिद्धांतकार आते हैं, ठीक है, इनका नाम था ग्लेनर। ग्लेनर ने क्या कहा, ग्लेनर ग्लेनर के जो भी सिद्धांत दिए गए वो सिंपली एली कड्यूरी से तुलना की गई उसकी, एली कड्यूरी से एक तरह से प्रभावशाली विकल्प के तौर पे देखा गया एली कड्यूरी की जगह पे, जहां पर कहा गया ग्लेनर के अनुसार राष्ट्रवाद का उदय कृषि और औद्योगिक विश्व के रूपांतरण में हुआ, ठीक है। यहाँ पे ग्लेनर ने क्या कहा कि जो राष्ट्रवाद का उदय हुआ है कृषि और उद्योग के, ठीक है, औद्योगिक विश्व के रूपांतरण में हुआ है, दोनों के चीज़ों के सेम के लिए हुआ है, ऐसा उन्होंने ग्लेनर ने कहा। साथ साथ में ग्लेनर ने यहाँ पे कहा कि ग्लेनर उसी सिद्धांत को भौतिकतावादी के तौर पे देखते थे। ये जो राष्ट्रवाद के सिद्धांत है उसको भौतिकतावादी सिद्धांत के तौर पे ग्लेनर ने देखा। साथ साथ में यहाँ पे कहा गया ग्लेनर के द्वारा यह सिद्धांत अनवरत विकास पर आधारित था, ठीक है, जो विकास की भावना होती उसके ऊपर यह सिद्धांत आधारित था, ग्लेनर ने यह माना। ग्लेनर ने कहा कि विकास करने वाली अर्थव्यवस्था ने स्थिर पुरानी व्यवस्था को समाप्त कर दिया, ठीक है, जो पुरानी व्यवस्था थी ना, जो कंजर्वेटिव सोच थी उसको समाप्त कर दिया और नई अर्थव्यवस्था, विकास करने वाली अर्थव्यवस्था का साथ दिया। ग्लेनर का ये मानना था इस सिद्धांत को लेकर, ठीक है। तो इस तरह से ये दूसरे हमारे विचारक आते हैं। तीसरे विचारक यहाँ पे आ जाते हैं हमारे, ठीक है, जिनका हम कहते हैं टॉम नर्न, ठीक है, इनका नाम क्या आता है, टॉम नर्न, ठीक है। इस तरह से टॉम नर्न करके तीसरे हमारे विचारक आते हैं। तीसरे विचारक का यहाँ पे कहना था कि यह सिद्धांत औपनिवेशिक समाज की व्याख्या न्याय संगत ढंग से करता है, ठीक है। जो औपनिवेशिक समाज, अब औपनिवेशिक समाज क्या होता है, एक देश का दूसरे देश पे अधिपत्य कायम करना, ठीक है, अपने सीमा का विस्तार करना औपनिवेशवाद कहलाता है। किसी देश के ऊपर में अपना उपनिवेश, अपना निवेश कायम करना उपनिवेश कहलाता है। तो यहाँ पे कहा जाता है कि जो राष्ट्रवाद की जो भावना था आधुनिकतावादी सिद्धांत के अनुसार में, ठीक है, ये कहलाता है कि औपनिवेशिक समाज की व्याख्या न्याय संगत ढंग से करता है, ये उन्होंने माना। साथ साथ में यहाँ पे कहते हैं कि यह सिद्धांत आधुनिकतावादी होने के साथ साथ सार्वभौमिकतावादी भी था, ठीक है, उन्होंने ये मान के चलते हैं। अब देखो यहाँ पे अब आप कंफ्यूज हो रहे कि यार राष्ट्रवाद, सर आपने बताया कि राष्ट्र के प्रति की जो भावना है उसको हम राष्ट्रवाद कहते हैं। अब यहाँ पे चीज़ें जो बता रहे हो आप अलग है। अब यहाँ पे हम कंपेयर कर रहे हैं कि राष्ट्रवाद को लेकर जो आधुनिकतावादी आज के समय के जो इतिहासकार थे, सिद्धांतकार थे, उन्होंने क्या बोला, ठीक है, उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। अगर आप कंजर्वेटिव सोच लेकर चलोगे, ठीक है, तो वहाँ पे चीज़ें अलग लिखी गई हैं और वहाँ आधुनिकतावादी सिद्धांतकार के अनुसार में वो चीज़ें बिल्कुल अलग हो जाती हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे ये पहला क्वेश्चन इस तरह से इसका आंसर हमारा पूरा बनेगा, ठीक है। और इसके अंदर में जो टॉपिक है, आप अगर पढ़ोगे टॉपिक बुक के अंदर में से, तो आपको पढ़ना क्या है, टॉप कौन सा टॉपिक पढ़ना है, तो आधुनिकतावादी सिद्धांत का आपको टॉपिक पढ़ना है, जिसके बाद में आपको चीज़ें क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आधुनिकतावादी सिद्धांत का, आधुनिकतावादी सिद्धांत के अंदर में जो सबसे बड़े विचारक के तौर पे देखे जाते हैं, ग्लेनर को देखा जाता है, ठीक है। ग्लेनर एक प्रभावशाली राष्ट्रवादी आधुनिकतावादी सिद्धांतकार के तौर पे देखा गया। और दूसरे नंबर पे टॉम नैन, टॉम नैन जो यहाँ पे तीसरा नंबर यहाँ पे बताया था मैंने, टॉम नैन, उनको देखा जाता है, ठीक है। टॉम नैन भी आधुनिकतावादी विद्वानों के अंदर में, विद, विद्वानों के अंदर में आते हैं, ठीक है। और उसने राष्ट्रवाद के वैश्विक पूंजी अर्थव्यवस्था का क्रियाकलाप से जोड़कर देखा, इसके लिए यहाँ पे टॉम नैन को जाना जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आधुनिकतावादी सिद्धांत का टॉपिक यहाँ पे क्लियर हो जाता है आपका, ठीक है, समझ में आता है। चलिए अब अगला क्वेश्चन करते हैं, पहले रफ करते हैं।
यहाँ पे जो दूसरा क्वेश्चन आता है, कहा दूसरा क्वेश्चन है राष्ट्र तथा राष्ट्र राज के विभिन्न परिभाषाओं की आलोचनात्मक व्याख्या करें। अब देखो राष्ट्र और राष्ट्र राज का जो परिभाषाएं दी गई है ना, जो भी डेफिनेशन है उसकी हमें आलोचना करनी है। अब डेफिनेशन किस तरह से, जो भी राइटर्स ने, जो भी इतिहासकार रहे, सिद्धांतकार रहे, जिसने भी कुछ कहा है राष्ट्र को लेकर, तो उसकी बस हमें आलोचना यहाँ पे करनी है। तो देखते हैं किस किस ने क्या कहा है। तो देखो ये वाले क्वेश्चन के अंदर में कई सारे राइटर्स आते हैं। सबसे पहले आता है यहाँ पे आपका, ठीक है, सेकंड क्वेश्चन, यहाँ पे विभिन्न परिभाषाओं की हमें आलोचनात्मक व्याख्या करना है। तो यहाँ पे पहला जो आपका आता है रेनान करके आते हैं, रेनान, ठीक है, रेनान, अर्नेस्ट रेनान करके इनका हैगा, ठीक है, जिन्होंने 19वीं शताब्दी के अंतिम दशक में अर्नेस्ट रेनान ने राष्ट्रीय और नस्लीय प्रकृति की परिभाषाओं की खारिज कर दिया था, ठीक है। राष्ट्रवाद की जो भावना थी, यहाँ पे उस रेनान ने क्या कहा था कि भाई लोगों का मानना है कि जो राष्ट्रवाद है वो नस्लीय, नस्लीय मतलब क्या, नस्ल के आधार पर, जैसे मैं गोरा हूँ तो गोले गोरे वाला, जैसे आपको अफ्रीका में याद होगा काले का और अमेरिका में काले रंग का वहाँ पे हुआ था, ब्लैक मूवमेंट चले थे, ठीक है। तो वो यहाँ पे रेनान मानते हैं कि नस्लीय और प्राकृतिक भाषाओं के आधार पर जो भी चीज़ें कही जाती हैं राष्ट्रवाद को लेकर, उन्हें वो पूरी तरह से डिनाई करते हैं, खारिज करते हैं। साथ साथ में उन्होंने कहा कि इसके स्थान पर इच्छा और स्मृति चेतना पर आधारित एक राष्ट्रवाद की परिभाषा उन्होंने दी। इन रेनान का क्या मानना था कि जो राष्ट्रवाद है क्या है, एक इच्छा है, इच्छा स्मृति और चेतना है, उसके आधार पर राष्ट्रवाद की वो डिफाइन करते हैं। कैसे है इसको मैं अगर बताऊं आपको कि इच्छा, चेतना, स्मृति कैसे है, इस बात से मैं भी एग्री करता हूं। किस तरह से, अगर मान लो आप भारत के अंदर में रह रहे हो तो आप एक बाउंड्री के अंदर में हो और उसके प्रति जो भावना है वो राष्ट्रवाद कहलाई। पर अगर क्या आप अमेरिका चले जाते हो, वहाँ पे कुछ भारत के खिलाफ गतिविधियाँ देखते हो, तो क्या आप वहाँ पे बोलोगे नहीं? तो ये कहते हैं राष्ट्रवाद की भावना के लिए किसी राष्ट्र की जरूरत नहीं है, आप किसी नस्ल की जरूरत नहीं है, आप किसी भी जगह रहोगे ना तो बस आपको उसके लिए चेतना चाहिए, ठीक है, मतलब अंदर में जनजागृति हो आपका, ठीक है, साथ साथ में आपकी स्मृति, आपका जो मेंटेलिटी है वो होना चाहिए और इच्छा होनी चाहिए, तब आप राष्ट्रवाद की भावना जागृत करते हो। उनका ये मानना था रेनान का, और मैं इस बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ। आप कहीं भी चले जाओगे ना, अगर आपको कंट्री के खिलाफ अगर कोई बोल रहा है, अगर आपके अंदर में समझ है तो आप उसके लिए खड़े होगे, स्टैंड लोगे, ठीक है। अभी कुछ समय पहले की बात है, मैं देख रहा था कि एक व्यक्ति है जिसने झंडा फहराया था इंग्लैंड या पता नहीं कहाँ पे, तो उसको बहुत बुरी तरह से पीटा गया था। हमारे भारत के झंडे को लेकर लड़ाई बहस में उसने 8-10 लोगों ने मिलकर मारा, पर वो अकेले भिड़ा क्योंकि वो हमारे भारत के झंडे की बेइज्जती कर रहे थे, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे राष्ट्रवाद की भावना का रेनान ने ये माना। तो यहाँ पे अलग अलग लोग अलग अलग इसकी कहते हैं। तो यहाँ पे कहा जाता है कि यह राष्ट्रों के पूर्व में मौजूद तथा तथ्य को देखकर ना देख, ये रेनान का क्या मानना था एक बार दोबारा से रिपीट करते हैं, ठीक है। रेनान कहते हैं कि राष्ट्रों को पूर्व में मौजूद तथ्य के रूप में ना देखकर इसके ऐतिहासिक निर्माण पर बल देती है। मतलब क्या, लोग कई बार क्या देखते हैं कि राष्ट्र क्या है, एक तथ्य के तौर पे देखते हैं कि तथ्य है, उसके प्रति जो भावना है वो, पर ये कहते हैं कि भाई उनके तथ्य को मत देखो, ऐतिहासिक निर्माण किस प्रकार से हुआ है उसके ऊपर देखो, ठीक है, किस प्रकार से बना है उसके ऊपर देखो, ठीक है। यह धारणा यह इस धारणा को नहीं मानते कि राष्ट्र का निर्माण प्राकृतिक सीमाओं से होता है, ठीक है। जैसे कि मैंने अभी बोला, प्राकृतिक सीमाएं मतलब क्या, जैसे पेड़ पौधे पहाड़ से राष्ट्र बना हुआ है। जैसे भारत की अगर हम बात करें तो ऊपर में कश्मीर है, कश्मीर के हिमालय पर्वत हो गए, गंगा की घाटी हो गई, ठीक है, सिंध के मैदान हो गए, ठीक है, नीचे में पठार हो गए, ठीक है, दक्षिण के अंदर में समुद्री तट हो गया। तो इस तरीके से हमारा भारत नहीं बना हुआ। ये बोलते हैं कि यार ये ये राष्ट्रवाद नहीं है, ये राष्ट्र है ही नहीं। राष्ट्र क्या है कि जिस जगह पे आप रहते हो उसके प्रति की जो भावना है वो राष्ट्र कहलाता है, ठीक है। उसके प्रति की भावना, कहीं भी आप चले जाओगे तो वो राष्ट्र कहलाएगा, ठीक है। अब मैं इंडिया का रहने वाला हूँ, पाकिस्तान में जा रहा जा रहा हूँ, तो उसका मतलब थोड़ा ना कि पाकिस्तान में अगर भारत के खिलाफ बोल रहे हैं तो मैं नहीं बोला तो वो राष्ट्र नहीं। तो मतलब कहने का मतलब क्या कि वो अगर पाकिस्तान में भी हूँ ना, तो अगर मेरा देश के लिए ये चेतना है, जनजागृति है, इच्छा है, तो वही वहाँ पर जो भी चीज़ें करूँगा मैं तो राष्ट्रवाद कहलाएगा। ये रेनान का मानना था, ठीक है, समझ में आता है। इसकी आलोचना अगर की जाए तो यहाँ पे कहा जाता है कि यहाँ पे आलोचना में कहा गया कि राष्ट्र कोई स्थिर वस्तु नहीं है। स्थिर वस्तु मतलब क्या कि एक जगह फिक्स रहने वाली वस्तु नहीं है। इन्होंने ये रेनान ने ये बोला था, ठीक है, उन्नीस सौ बयासी में अपने रेनान में भाषण में कहा था, ठीक है। और धीरे धीरे कई सारे जो विचारक थे इसके सब इसको उन्होंने नकारा, ठीक है, विचारकों ने नकारा कि राष्ट्र क्या है कि स्थिर वस्तु के तौर पे विचारकों ने माना, ठीक है। तो रेनान की जो विचारधारा थी उसको कई बार नकारा गया, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरह से इनकी आलोचना की जाती है। राष्ट्रों को परिभाषित करने वाले जो परिवर्तनकारी सिद्धांत हुए उसमें एक आस्मिक आवश्यकता के रूप में महसूस किया गया, ठीक है, मतलब इसमें कुछ कमी, जो रेनान की जो विचारधारा थी उसके अंदर में कमी महसूस की गई, ये कई सारे इतिहासों के कार्य के द्वारा बताया गया। यहाँ पे जो दूसरे इतिहासकार हम बात करते हैं तो जोसेफ स्टालिन करके आते हैं हमारे दूसरे इतिहासकार, ठीक है, जोसेफ स्टालिन, ठीक है। जोसेफ स्टालिन ने क्या कहा कि 1913 में राष्ट्र और राष्ट्रवाद की उन्होंने विशेषताओं को बताया। 1913 के अंदर में राष्ट्र और राष्ट्रवाद की विशेषता को बताया। स्टालिन के अनुसार कहा जाता है कि राष्ट्र लोगों को एक स्थायी समुदाय की ऐतिहासिक उपलब्धि जो समान भाषा, समान क्षेत्र, आर्थिक जीवन एवं मनोवैज्ञानिक बनावट के आधार पर गठित करता है, सांझी संस्कृति दिखाता है, उसे राष्ट्रवाद कहते हैं, ठीक है, राष्ट्र और राष्ट्रवाद कहते हैं। समझ में आता है। जहाँ पे लेन, ये जोसेफ स्टालिन का क्या मानना था कि राष्ट्र क्या है, लोगों का एक स्थायी समूह, स्थायी समूह जो एक जगह रहता हो, ठीक है, साथ साथ में ऐतिहासिक उपलब्धि, उस जो समूह है उसकी एक ऐतिहासिक उपलब्धि हो, उनका समान भाषा हो, क्षेत्र हो, समान आर्थिक जीवन हो, मनोवैज्ञानिक बनावट सेम हो, ठीक है, और बनावट, मनोवैज्ञानिक बनावट के आधार पर उनका गठन किया गया हो, ठीक है, उसे सांझी संस्कृति हो सबकी, ठीक है, उसे हम राष्ट्रवाद के तौर पे ये मानते हैं, राष्ट्र के तौर पे मानते हैं, ठीक है। वो कहते हैं कि इस परिभाषा में राष्ट्रों की पहचान दृष्टि में पांच मुख्य विशेषताओं से किया जा सकता है, ठीक है। जोसेफ स्टालिन का क्या मानना था कि पांच अलग अलग विशेषताएं बताई जिनके थ्रू आप राष्ट्रों की पहचान कर सकते हो। क्या कहते हैं वो, उनकी विशेषताएं क्या क्या कहती हैं?
तो ऐतिहासिक निरंतरता पहला, ठीक है, दूसरा यहाँ पे आता है समान भाषा, तीसरा आ जाता है यहाँ पे समान क्षेत्र, चौथा आ जाता है यहाँ पे समान आर्थिक जीवन, और पांचवा आ जाता है यहाँ पे और सांझी संस्कृति। मतलब ये अगर मेरा और आपका संस्कृति सेम है, मेरा और आपका भाषा सेम है, मेरा और आपका क्षेत्र सेम है, ऐतिहासिक निरंतरता सेम है, तो हम क्या है, हमारी जो भावना है क्या राष्ट्रवाद कहलाएगा, और जिस जगह पे हम रह रहे हैं वो राष्ट्रवाद कहलाता है, ठीक है। अब देखो, मैं रसिया चला गया, रसिया गया, वहाँ पे मेरी संस्कृति अलग, ठीक है, और वहाँ के जो लोग हैं उनकी संस्कृति अलग, ठीक है, तो वो राष्ट्रवाद नहीं कहला सकती, ठीक है, वो राष्ट्र वहाँ पे मेरे लिए बन ही नहीं सकता, क्योंकि दोनों का कल्चर सेम नहीं है, अलग है, ठीक है। और वही मान लो तमिल पर मैं भारत में रहता हूँ, भारत से मैं तमिल में गया, ठीक है, तो तमिल में गया तो क्या वो राष्ट्र कहलाएगा नहीं कहलाएगा, आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। समझ रहे हो क्या कह रहे हो? जोसेफ स्टालिन के अनुसार कहा गया कि ये अगर पांच चीज़ें मिल रही हैं, जहाँ पे आपका कलर मतलब आपका भाषा मिले, क्षेत्र मिले, आर्थिक जीवन मिले, सांझी संस्कृति मिले, ऐतिहासिक निरंतरता जो इतिहास घट चुके हैं वो चीज़ें आपकी सेम हो, ठीक है, तब आप राष्ट्र कहलाता है वो, ठीक है। तो अगर आप मान लो दिल्ली में रहते हो, दिल्ली से आप चले गए तमिल, केरल, ठीक है, बंगाल, वहाँ पे आपकी संस्कृति नहीं मैच करती है, वहाँ पे आपके भाषा मैच नहीं करता है, तो क्या वो राष्ट्र कहलाएगा आपके लिए या नहीं कहलाएगा? ये मुझे कमेंट करके बताइएगा आपका क्या मानना है, ठीक है। वीडियो के लास्ट में मैं इसका आंसर जरूर दूंगा, बट आप इसका कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। यहाँ पे दूसरा हो जाता है तीस, इसकी आलोचना अगर देखेंगे तो स्टालिन की परिभाषा कुछ मामले में रेनन के विरोधी देखे गए, ठीक है। जो स्टालिन की विचारधारा थी ना, ये रेनन को डायरेक्टली टक्कर देता है कि इसके विरोध में किया कहा गया, ठीक है। क्योंकि रेनन ने क्या माना कि भैया किसी भी तरह की जो राष्ट्र है वो एक प्राकृतिक धाराओं में नहीं बहता, ठीक है, प्राकृतिक बाउंड्री में नहीं रहता, पेड़ पौधे पहाड़ के बीच में राष्ट्र नहीं है, इन्होंने ये माना। उसकी भावना होती है, आप कहीं भी चले जाओ तो वो भावना रहती है, ठीक है। उन्होंने बोला राष्ट्र कोई स्थिर वस्तु नहीं है कि आप एक जगह बांध दिए तो राष्ट्र हो गया, ठीक है। अगर मैं तमिलनाडु में भी चला जाता हूँ, वहाँ पे किसी भी तरह की चीज़ें हैं तो भी वो राष्ट्र ही मेरे लिए कहलाएगा, क्योंकि वो इंडिया का पार्ट है, ठीक है। तो इस तरह से इन्होंने रेनान ने बोला था और जोसेफ स्टालिन ने सिर्फ उसकी बात को काटा, ठीक है। तो यहाँ पे ये कहा जाता है रेनान रेनान राष्ट्र के क्षेत्र पक्ष में पैमाने को देखते हैं, ठीक है, वो किस तरह का पैमाना है वो देखते हैं। और स्टालिन दूसरे छोर पर पहुंच जाते हैं जहां पर राष्ट्रों के विशिष्ट पक्ष को देखने की कोशिश करते हैं, जो अलग-अलग डाइवर्सिटी है उसको रेना यहाँ पे जोसेफ स्टालिन दिखाने की कोशिश करते हैं। स्टालिन के अनुसार कहा जाता है कि राष्ट्र विशिष्ट भागों पर बहुत अधिक बल देता है, दूसरी चीज़ों पर बल देता है, इच्छा चेतना और सर्वमान्य योगदान से ध्यान हटा देता है, ठीक है। यहाँ पे जैसे रेनान ने कहा था कि हमारी इच्छा होनी चाहिए, चेतना होनी चाहिए, इन सब चीज़ों के ऊपर में राष्ट्र के ऊपर में बल देते हैं रेनान। पर जोसेफ स्टालिन की जो विचारधारा है वो उसके ऊपर से बिल्कुल विपरीत है, वो दूसरे छोर पे पहुंच जाते हैं, वो उसकी बात करते हैं, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे हम तीसरे विचारक की बात करें तो तीसरे विचारक के तौर पे ग्लेनर आते हैं हमारे, ठीक है। थोड़ा सा हम रफ करते हैं जिसके बाद हम इसको कर पाए। तो ग्लेनर, ग्लेनर की जो विचारधारा थी राष्ट्र को लेकर, उन्होंने उन्नीस सौ तिरासी में दिया, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों आपको राष्ट्र और राष्ट्रवाद में थोड़ा सा डिफरेंस समझना पड़ेगा, क्योंकि जो मैंने पहले बताया था वहां पे राष्ट्र और राष्ट्रवाद की हम बात कर रहे थे, अभी जो हम क्वेश्चन कर रहे हैं उसके अंदर में हम राष्ट्र की बात कर रहे हैं कि अलग-अलग विचारकों के अनुसार में राष्ट्र होता क्या है, ठीक है, इसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। तो यहाँ पे तीसरे विचारक आ जाते हैं हमारे ग्लेनर।
ठीक है, तो ग्लेनर का क्या कहना था, ग्लेनर की जो परिभाषा थी उन्नीस सौ तिरासी के अंदर में, 1983 के अंदर में उन्होंने दिया इसके सिद्धांत को, और उन्होंने कहा कि राष्ट्रवाद एक ऐसा तत्व है जिसकी उपस्थिति से रेनान और स्टालिन मिश्रित परिभाषा में विश्व को सभी राष्ट्र समाहित हो जाते हैं। उन्होंने महत्वपूर्ण कुछ विवादित विचार दिए जिसमें कहा गया कि राष्ट्र का निर्माण राष्ट्रवाद से होता है। ठीक है, अब ग्लेनर यहाँ पे क्या कहते हैं भाई, ग्लेनर आते हैं। अब ग्लेनर के अनुसार जो भी कहा गया जिसका सीधा सीधा नकार दिया गया रेनान को और जोसेफ स्टालिन की जो परिभाषा थी उनको नकार दिया गया। ग्लेनर ने क्या कहा कि अगर आपको राष्ट्र का निर्माण करना है तो सबसे पहले आपको राष्ट्रवाद पैदा करना पड़ेगा। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल हमारे भारत का मिलता है। ठीक है, कैसे आपको मैं बताता हूँ। हमारे भारत का स्वतंत्रता संग्राम चला, ठीक है, उन्नीस सौ सैंतालीस में हम अपने भारत को आज़ाद करवाए, ठीक है, आज़ाद हुआ। हम देश में तो पहले से रह रहे थे ना, 200 सालों तक फिर भी हम गुलाम रहे, 200 सालों तक हम गुलाम रहे, और 200 सालों से पहले पता नहीं कितने हज़ारों सालों तक हम अलग-अलग इन्विजन्स हुए हमारे ऊपर में, उनके थ्रू हम मरते रहे, कटते रहे, वो सब चलता रहा। फिर हम 200 सालों तक अंग्रेजों के गुलाम बने रहे। तो यहाँ पे ग्लेनर के अनुसार ये कहा गया कि अगर आपके अंदर में उन्नीस सौ सैंतालीस में जाके आज़ादी क्यों मिली आपको, अगर आपके अंदर में पहले राष्ट्रवाद की भावना आ जाती तब आप आज़ादी पहले ले लेते। उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर में आज़ादी हमें इस कारण से मिली क्योंकि हमारी भावना जो थी राष्ट्रवाद की वो एकदम अपने चरम पे था। किस प्रकार से मैं वो बता देता हूँ आपको। तो राष्ट्रवाद की भावना के अंदर में कोई रंग भेद नहीं देखते कि भैया ये काला है मैं गोरा हूँ, वो हिंदू है मुसलमान हूँ, वो कभी नहीं देखा जाता। राष्ट्रवाद की जब भावना आती है तो कभी नहीं देखा जाता। ये चीज़ें यहाँ पे नोट करने वाली बात होती है दोस्तों। साथ साथ में आप अगर हमारी आज़ादी की लड़ाई देखोगे तो वहाँ पे हिंदू मुसलमान औरत मर्द जो भी थे, जितने भी लोग थे ना, सभी पार्टिसिपेट कर रहे थे, वो राष्ट्रवाद की भावना कहलाती है। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था, अठारह सौ सत्तावन का जो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के तौर पे देखा जाता है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, उसके अंदर में पूरा देश एक साथ था, कुछ कमियां रही नहीं तो अठारह सौ सत्तावन में ही हमें आज़ादी मिल जाती। ठीक है, तो वो राष्ट्रवाद की भावना जागृत करता है। राष्ट्रवाद की भावना जागृत करने के अंदर में धर्म का भी बहुत बड़ा योगदान होता है दोस्तों। ठीक है, वहाँ पे आपके इंटरनली क्या फील फील करते हो आप, किस तरह से आपका शोषण हुआ, वो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो करती हैं। तो ग्लेनर के अनुसार ये कहा गया कि भैया अगर आपको राष्ट्र को जागृत करना है तो आपको सबसे पहले राष्ट्रवाद की भावना को जागृत करना पड़ेगा। ठीक है, अब आप दिल्ली में रहते हो, कोई यहाँ पे पंजाब में कल कल की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, उनतीस अप्रैल की, उनतीस अप्रैल को पंजाब में कल खालिस्तानी नारे लगे, ठीक है, खालिस्तान जिंदाबाद, खालिस्तान चाहिए उन्हें, अलग करने के नारे लगे, ठीक है, पंजाब को अलग करने के नारे लगे। कश्मीर में अक्सर आपके नारे लगते हुए देखते हो। कुछ समय पहले, कुछ साल पहले दिल्ली के J N U, J N U, J N U के अंदर में भी नारे लगे, ठीक है, अफजल हम शर्मिंदा हैं, तुम्हारे कातिल जिंदा, इस तरह से नारे लगे, ठीक है, कश्मीर को आज़ाद करने के नारे लगे।
तो इस तरह के जो नारे लगे उसके खिलाफ हमने बोला ही नहीं, क्योंकि हमारे अंदर में राष्ट्रवाद की भावना वहां पे जागृत ही नहीं हुई, ठीक है। और अगर अभी भी नहीं बोलते तो वो आपका राष्ट्रवाद है ही नहीं, राष्ट्र है ही नहीं। सिंपल सा कहता है ग्लेनर कि भैया राष्ट्र क्या है, राष्ट्रवाद की भावना जागृत करना। राष्ट्रवाद कहलाता क्या है, जहाँ पे अपने देश के प्रति में निष्ठा, ठीक है, अपनी विचारधारा अपना रखना, ठीक है, एक देश के प्रति सकारात्मक विचारधारा रखना राष्ट्रवाद कहलाता है। सिंपल सा डेफिनेशन ये है ग्लेनर के अनुसार में, ठीक है, ये कहा गया। ग्लेनर कहते हैं कि भैया इस परिभाषा का कोई वास्त मतलब इसका अगर आलोचना कहा जाए तो ग्लेनर के अनुसार कहा गया कि इस परिभाषा की विशेषता यह है कि कोई भी वास्तविक या स्वाभाविक राष्ट्र इस परिधि से बाहर नहीं है, फिर भी उन सभी समूहों को छोड़ देता है जो राष्ट्र नहीं है, ठीक है। अब ग्लेनर की विचारधारा को जब एनालाइज किया गया तो कहा गया यार तो इस हिसाब से तो आप पूरे विश्व को कवर कर लेते हो कि राष्ट्र कोई देश नहीं है, कोई सीमा नहीं है, जहाँ पे राष्ट्रवाद की भावना जो है वही राष्ट्र है, ठीक है। अब कोई अमेरिका में रह रहा है तो बहुत सारे लोग हैं अमेरिका में रहते हैं बहुत बचपन से ही, तो अमेरिका को अपना देश मानते हैं और वहाँ पे राष्ट्रवाद की भावना उनकी जागृत हो जाती है, जबकि रेनान और जो, जोसेफ स्टालिन के अनुसार उनकी चीज़ें मैच नहीं करती फिर भी। तो यहाँ पे ये कहा गया, ठीक है। तो ग्लेनर के अनुसार यह था कि कोई सीमा बांध नहीं सकती आपके राष्ट्रवाद को, कहीं भी आप रहते हो अगर आपके राष्ट्रवाद की भावना आती है तो वही आपका राष्ट्र बन जाता है, वहाँ पे आपका राष्ट्र आ जाता है, ठीक है, ये कहा गया ग्लेनर के अनुसार, ठीक है। समझ में आता है ये वाला क्वेश्चन समझ में आता है। हम तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते फटाफट खत्म करते हैं, बस लास्ट है आपका क्वेश्चन, ये भी कंप्लीट हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे कहता है कि राष्ट्रवाद के गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत क्या है। अब गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत होते क्या इसके बारे में थोड़ा सा हम फटाफट चर्चा करते हैं और खत्म करते हैं इस वाले बुक को, चैप्टर को। गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत होता क्या है इसके बारे में हम चर्चा करें तो गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत के अंदर में विभिन्न रूपों से लोगों मतलब अलग अलग तरह की विचारधाराओं के ऊपर हम बात करते हैं, जिसमें विकासवादी सिद्धांत आ जाता है, प्रकृतिवादी सिद्धांत आता है, निरंतर निर, निरंतरवादी सिद्धांत आता है, निरंतरवादी सिद्धांत। विकासवादी सिद्धांत इसमें कहा जाता है कि कुछ गैर आधुनिक विद्वानों ने राष्ट्रवाद को लेकर विकासवाद को रूप में लिया, राष्ट्रवाद को उन्होंने विकासवाद के रूप में विकासवाद के रूप में देखा, ठीक है, जिसके कारण से विकासवादी सिद्धांत यहाँ पे कहा जाता है। गैर आधुनिकतावादी जो मतलब आधुनिकतावादी सिद्धांत नहीं है उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे राष्ट्रवाद को कुछ इतिहासकार ने विकासवादी सिद्धांत के तौर पे देखा, ठीक है, वहीं पर प्राकृतिकवादी सिद्धांत के रूप में भी देखा गया। प्राकृतिक राष्ट्र को कुछ ऐसी प्राकृतिक जैसा देखते हैं जिसमें मानव मस्तिष्क स्वाभाविक रूप से स्वीकार करता है। राष्ट्र को वे प्राकृतिक भावना के रूप में देखते हैं, ठीक है, इसके कारण से वहां पे प्राकृतिकवादी सिद्धांत कहा गया। तीसरा आ जाता है निरंतरतावादी सिद्धांत। इसके अंदर में कहा जाता है कि राष्ट्रवाद की विचारक तथा उसे मानने वाले लोग हमेशा अपने इतिहास को पूर्ण निर्मित रूप से राष्ट्रवाद के ब्रह्मा ब्रह्मांड के को देखना चाहते हैं।
ठीक है, मतलब यहाँ पे कहा जाता है कि निरंतरतावादी सिद्धांत के अपने इतिहास का जो भी उनकी घटनाएं घटी हुई है ना उसको पूर्ण रूप से देखते हैं, अपने पूरी घटना को, ठीक है, और उससे अपने वही घटना को सच मानकर चलते हैं, उसी को पूरा मानते हैं, संपूर्ण मानते हैं, ब्रह्मांड मानते हैं, ठीक है। तो वो यहाँ पे गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत की हम बात करते हैं। यहाँ पे तीन विचार आ विचारधारा आ जाती है, पहली प्राकृतिक, दूसरा निरंतर, ठीक है, तीसरी विकासवादी, ठीक है। तो इस तरह से तीन विचारधारा यहाँ पे आती है। पर जो नॉर्मली जो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है वो दो हैं, इस दो के अंदर में ही आपके पांच सात टॉपिक्स क्लियर हो जाते हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका आलोचना वाला क्वेश्चन है, क्योंकि ये लास्ट ईयर क्वेश्चन पुटअप भी किया गया था कि राष्ट्रवाद के और राष्ट्र तथा राष्ट्र राज्य के विभिन्न आलो परिभाषाओं की आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए, इसको लेकर आया हुआ तो क्वेश्चन, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन भी पिछले साल आया हुआ था, फर्स्ट क्वेश्चन भी, तो ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सही से पढ़िएगा। इन दोनों क्वेश्चन को करने के बाद आपका बुक जो ये वाला जो चैप्टर है, ठीक है, पहला चैप्टर राष्ट्र और राष्ट्रवाद, वो ऑलमोस्ट क्लियर हो जाता है। अगर कहीं पे किसी को समझ में ना आए, ठीक है, तो वो कमेंट करके पूछ सकता है। डिस्क्रिप्शन में सोशल मीडिया के लिंक्स दिए हुए हैं, वहाँ पे आप विजिट कर सकते हो, वहाँ से आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जाइए, वहाँ से आप डायरेक्टली मुझे फॉलो कर सकते हो और वहाँ पे पूछ सकते हो अपने क्वेश्चंस, ठीक है, मैं आपको आंसर दे दूंगा। साथ साथ में दोस्तों, अगर आपको MA History सही से पढ़ना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। हमारे चैनल के सब्सक्राइब के बटन के बगल में ज्वाइन का बटन आता है, ठीक है, आप उसे हमें ज्वाइन भी कर सकते हैं, जिससे आपको कई तरह के क्विजेस और जो अलग अलग क्वेश्चंस हैं आप इजीली सॉल्व करवा सकते हो, हमसे पूछ सकते हो, ठीक है। और आपके क्वेश्चंस कमेंट का कई बार होता है मैं आंसर नहीं दे पाता, पर अगर आप ज्वाइन कर लेते हो तो मुझे आ, मतलब देना पड़ता है, क्योंकि वो हाईलाइट होकर कमेंट आ रहा होता है, सबसे ऊपर में शो हो रहा होता है, तो मैं आपके कमेंट का आंसर दे पाता हूँ। तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा अगर आपको MA History का कोर्स सही से करना है तो। और भी बहुत सारी वीडियोस MA History की डली हुई हैं, वो भी आप देख सकते हो, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर सकते हो फ्रेंड्स। तो friends thank you so much for watching me and listening me. एक क्वेश्चन था जो मैंने पूछा था आपसे कि अगर मैं तमिलनाडु में जाता हूँ तो वो मेरी राष्ट्रवाद की भावना है या नहीं है, वो आपको कमेंट करके बताना है, पर मैंने वीडियो के अंदर मैं आंसर दे चुका हूँ, ठीक है। आप अगर वीडियो ध्यान से देखा होगा आपने तो आपको उसका आंसर मिल जाएगा, फिर भी आप कमेंट करके बताना कि आपके अनुसार क्या है, ठीक है। Bye bye, take care, all the best.